हेलो फ्रेंड्स, स्वामी विवेकानंद का जन्म ट्वेल्थ जनवरी 1863 को हुआ था और निधन फोर्थ जुलाई 1902 को हुआ था। आइए उनकी इस पुण्यतिथि पर आपको उनके जीवन की एक प्रेरणादायक घटना सुनाती हूँ। विवेक और आनंद की सारी सीमाएं लांघ कर स्वयं अपनी इंद्रियों और मन का स्वामी हो जाना ही स्वामी विवेकानंद होना है। स्वामी विवेकानंद का संपूर्ण जीवन एक दीपक के समान है जो हमेशा अपने प्रकाश से इस संसार को जगमगाता रहेगा। स्वामी विवेकानंद का जीवन सदा हम लोगों के लिए एक प्रेरणा का स्रोत बना रहेगा। एक बार स्वामी विवेकानंद ट्रेन से यात्रा कर रहे थे और हमेशा की तरह भगवा कपड़े और पगड़ी पहने हुए थे। ट्रेन में यात्रा कर रहे एक अन्य यात्री को उनका ये रूप बहुत अजीब लगा तो वो स्वामी विवेकानंद जी को कुछ अपशब्द कहने लगा। वह बोला, तुम सन्यासी बनकर घूमते रहते हो, क्या कुछ काम नहीं करते? कुछ कमाते धमाते क्यों नहीं हो? तुम लोग बहुत आलसी हो। लेकिन स्वामी जी दयावान थे, उन्होंने उसकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया और हमेशा की तरह चेहरे पर तेज लिए मुस्कुराते रहे। इसी बीच स्टेशन आ गया और स्वामी जी और वो यात्री दोनों उतर गए। उस यात्री ने अपने बैग से अपना खाना निकाला और खाने लगा और स्वामी जी से बोला, अगर कुछ कमाते कुछ काम करते तो तुम भी आज खाना खा रहे होते। उस समय स्वामी जी को बहुत भूख लगी हुई थी क्योंकि उन्होंने सुबह से कुछ खाया पिया नहीं था। स्वामी जी हमेशा दूसरों के कल्याण के बारे में सोचते थे, इस कारण से उन्हें अपने खाने का ध्यान भी कहाँ रहता था। एक तरफ स्वामी जी को भूख से व्याकुलता थी, वहीं दूसरी ओर वो यात्री उनको अपशब्द और बुरा भला कहने में कोई कमी नहीं छोड़ रहा था। स्वामी जी बिना कुछ बोले चुपचाप थके हारे एक पेड़ के नीचे बैठ गए और बोले, मैं अपने ईश्वर पे विश्वास करता हूँ, जो वो चाहेंगे वही होगा, मेरा भगवान मुझे भूखा नहीं रखेगा। अचानक ही कहीं से एक आदमी खाना लिए हुए स्वामी जी के लिए पास आया और बोला, क्या आप ही स्वामी विवेकानंद हैं? और इतना कहकर वो स्वामी जी के कदमों में गिर पड़ा और बोला कि मैंने एक स्वप्न देखा था जिसमें खुद भगवान मेरे स्वप्न में आए और उन्होंने मुझे कहा कि मेरा परम भक्त विवेकानंद भूखा बैठा हुआ है, तुम जल्दी जाओ और उसे भोजन देकर आओ। बस इतना सुनना था कि वो यात्री जो स्वामी जी की आलोचना कर रहा था भाग कर आया और स्वामी जी के कदमों में गिर पड़ा। कहने लगा, स्वामी जी मुझे क्षमा कर दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी भूल हुई है, मैंने भगवान को देखा तो नहीं है, लेकिन आज जो चमत्कार मैंने देखा उसने मेरा भगवान में विश्वास बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। स्वामी जी ने बड़े दया भाव से उस व्यक्ति को उठाया और गले से लगा लिया और कहा, कभी किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए। स्वामी जी के जीवन से जुड़ी यह सत्य घटना हमें सिखाती है कि किस तरह भगवान अपने भक्तों की रक्षा करते हैं और पालन पोषण करते हैं। आइए कुछ पलों के लिए स्वामी विवेकानंद जी के अनमोल विचारों का चिंतन करके उनकी पुण्यतिथि पर उन्हें सच्ची श्रद्धांजलि दें।
केवल उन्हीं का जीवन जीवन है जो दूसरों के लिए जीते हैं, अन्य सब तो जीवित होने से अधिक मृत हैं। स्वामी विवेकानंद का ही अनमोल विचार है यह कि दुखी लोगों की सहायता करने में विश्वास करता हूँ और दूसरों को बचाने के लिए मैं नर्क तक जाने को भी तैयार रहता हूँ। एक समय में एक काम करो और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा उसमें डाल दो और बाकी सब कुछ भूल जाओ। तुम भगवान में तब तक विश्वास नहीं कर सकते जब तक तुम खुद पर विश्वास नहीं करोगे। आदमी बाहर से कैसा होता है, ठीक वैसा ही जैसा भीतर से, केवल मात्रा बदल जाती है, बाहर भीतर का बड़ा रूप सामने आता है। उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य न प्राप्त हो जाए। परेड में पीछे मुड़ बोलते ही पहला आदमी आखिरी और आखिरी आदमी पहले नंबर पर आ जाता है। अतः जीवन में कभी आगे होने का घमंड और आखिरी होने का गम न करें। पता नहीं कब जिंदगी बोल दे पीछे मुड़। खुद को कमजोर समझना सबसे बड़ा पाप है। उठो मेरे शेरों, इस भ्रम को मिटा दो कि तुम निर्बल हो। तुम एक अमर आत्मा हो, स्वच्छंद जीव हो, धन्य हो, सनातन हो। तुम तत्व नहीं हो, ना ही शरीर हो। तत्व तुम्हारा सेवक है, तुम तत्व के सेवक नहीं हो। जैसा तुम सोचते हो वैसे ही बन जाओगे। खुद को निर्बल मानोगे तो निर्बल और सबल मानोगे तो सबल ही बन जाओगे। हर काम को तीन अवस्थाओं से गुजरना होता है, उपहास, विरोध और स्वीकृति। ब्रह्मांड में कोई भी शक्ति किसी भी व्यक्ति को उस चीज़ को हासिल करने से नहीं रोक सकती जिसका वह वास्तव में हकदार है। उसकी प्रबल इच्छा शक्ति के सामने हर चीज़ को सिर झुकाना पड़ेगा, क्योंकि वह सीधे भगवान से आती है। एक शुद्ध और शक्तिशाली संकल्प सर्वशक्तिमान है। स्वामी विवेकानंद ने युवा होने की कसौटी बताई है। युवा वह है जो अनीति से लड़ता है, जो दुर्गुणों से दूर रहता है, जो काल की चाल को बदल देता है, जिसमें जोश के साथ होश भी है, जिसमें राष्ट्र के लिए बलिदान की आस्था है, जो समस्याओं का समाधान निकालता है, जो प्रेरक इतिहास रचता है, जो बातों का बादशाह नहीं बल्कि करके दिखाता है। एक समय आता है जब मनुष्य अनुभव करता है कि थोड़ी सी मनुष्य की सेवा करना लाखों जप और ध्यान से कहीं बढ़कर है। आज्ञा देने की क्षमता प्राप्त करने से पहले प्रत्येक व्यक्ति को आज्ञा का पालन करना सीखना चाहिए। Thanks for watching the video. यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। See you soon with a new video.